नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे अडानी के सभी स्टॉक्स को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। और बहुत सारे लोगों का क्वेरी आया कि सर आपने अडानी पावर, अडानी विलमार, अडानी इंटरप्राइजेस को तो डिस्कस कर दिया, लेकिन आपने इंडिविजुअली अभी तक डिस्कशन नहीं करे। तो आज के इस एपिसोड में जो है इंडिविजुअली डिस्कशन करेंगे और यहाँ देखेंगे तो लगभग सभी स्टॉक जो है ग्रीन में ट्रेड हो रहा है। इंडिविजुअल डिस्कस करने से पहले एक बार इस स्टॉक के क्या न्यूज़ ट्रेंड हुए हैं उसको देखेंगे और उसके बाद जो है इंडिविजुअली स्टॉक को भी डिस्कस करेंगे। यहाँ सबसे बड़ी न्यूज़ इस समय देखेंगे तो चार पांच न्यूज़ होते हुए दिख रहा है। पहला देखेंगे तो एनएसई ने रिमूव कर दिया है पांच अडानी ग्रुप के स्टॉक को, अडानी अल्फा 50, निफ्टी 100, अल्फा 30। इसको लेकर के बहुत सारे लोगों का क्वेरी आ रहा था कि सर कौन सी ऐसी न्यूज़ आई है और उसके क्या इंपैक्ट आएंगे, उसको श्योरली आप कवर करिए। और इसके साथ ही देखेंगे तो ट्रेड रिस्ट्रिक्शन जो सर्विलांस में अडानी इंटरप्राइजेस रखा गया था उसको लिफ्ट कर दिया, यानी हटा दिया गया है। तो यहाँ देखेंगे ये न्यूज़ है, ये न्यूज़ है पॉजिटिव। इसके साथ ही ये न्यूज़ देखेंगे तो ये न्यूज़ है निगेटिव। तो ये दो बड़े न्यूज़ दिखे हैं। उसके साथ ही इस न्यूज़ के क्या इंपैक्ट देखेंगे इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले यहाँ देखिए कि Adani removes five Adani sorry NSE remove five Adani group stock from Nifty 50 alpha, Nifty 100 और अल्फा 30। ये आ, कुछ न्यूज़ है और यहाँ देखेंगे कौन कौन से स्टॉक हटे हैं। तो यहाँ जो स्टॉक हटे हैं Adani enterprises, Adani green energy, Adani transmission, Adani total gas, ये आ, ऐसे स्टॉक्स रहे हैं जिसको कि हटाया गया है। इसके बदले में सम्मिलित किसको करा गया है, तो जो सम्मिलित करा गया है वो देखेंगे कि सम्मिलित करने वालों में से स्टॉक्स का नाम है Aditya Birla fashion and retail, Gujarat Narmada valley और पेज इंडस्ट्री, सुजलॉन एनर्जी, ये एंजल वन, ये सभी स्टॉक्स को जो है इंक्लूड करा गया है। मुझे नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होने वाला है। इसके साथ ही यहाँ देखेंगे जो हमने कहा कि सर्विलांस एएसएम कैटेगरी में अडानी इंटरप्राइजेस को रखा गया था वो भी हटते हुए दिखा है। कुछ भी अब सर्विलांस की ज़रूरत नहीं है। अब इंडिविजुअल देखेंगे कि किस स्टॉक पे क्या इंपैक्ट दिखेगा। जैसा कि मैंने आपको कहा कि शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के पर्पज से आप चाहते हैं तो अंबुजा, पोर्ट और इंटरप्राइजेस को ही पकड़ेंगे, बाकी किसी भी स्टॉक को शॉर्ट टर्म के लिए नहीं पकड़ेंगे। हालांकि अडानी ट्रांसमिशन में भी आपको 950 100 तक के लेवल नेक्स्ट 3 टू 6 मंथ में दिख सकते हैं। अडानी ग्रीन की बात रही तो 780 800 तक का लेवल दिख सकता है। अदानी टोटल गैस 950 100 1000 तक के लेवल दिख सकते हैं। अंबुजा देखें तो चूंकि इसमें मेरा मानना है कि 420 450 तक का दिख सकता है, लेकिन सबसे कम रिस्की स्टॉक है।
इसके साथ ही अडानी विलमार देखें तो 580 620 तक के लेवल को नेक्स्ट सिक्स मंथ में अटेम्प्ट कर सकता है। अडानी पावर को देखें तो अडानी पावर भी 250 320 तक के लेवल को अटेम्प्ट कर सकता है। Adani port 750, Adani enterprises देखें तो 2600 तक के लेवल को अटेम्प्ट कर सकते हैं और एनडीटीवी देखें तो 280 300 तक के लेवल को अटेम्प्ट करते हुए दिख सकता है। ये कुछ ऐसे लेवल है जिसको ये स्टॉक जो है अटेम्प्ट करते हुए दिख सकता है। मुझे नहीं लगता कि बिल्कुल इस समय आपको पैनिक करनी चाहिए।